आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एमपी ऑनलाइन से रिलेटेड एक ऑप्शन के बारे में, जिसके द्वारा कि आप एमपी ऑनलाइन में प्रतिदिन बहुत अच्छा काम कर सकते हैं, और वो है how to pay electricity bill using MP online. MP online यदि आपका है तो आपकी आईडी से आप लॉगिन करके और प्रत्येक एक बिल को पे करने पर चार रुपए अर्न कर सकते हैं। अब आपको सोच रहे होंगे कि ये तो चार रुपए है, लेकिन वही आपने सौ लोगों के फॉर्म भर दिए तो वही चीज आप देख लीजिए चार सौ रुपए हो गए। तो इस तरीके से आप जो है एमपी ऑनलाइन के अंतर्गत यदि आपका खुद का एमपी ऑनलाइन है और आपके पास उसकी आईडी है तो आप जो है Electricity Bill भर करके भी अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। इसी प्रकार से मान लीजिए आप खुद का बिल जमा करना चाहते हैं और आपके पास एमपी ऑनलाइन की आईडी नहीं है, तो देखिए बिना हम एमपी ऑनलाइन की आईडी से लॉगिन करके आज आपको बतलाने जा रहे हैं कि किस प्रकार से आप बिल पेमेंट कर पाएंगे। तो mponline.gov.in website open कर लीजिए। इसके बाद आपको यहां पर जाना है और उसके लिए आपको जाना है बिल भुगतान ऑप्शन पर। देखिए यहां पर ये आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है बिल भुगतान, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर जाइए, विद्युत बिल ऑप्शन पर जाइए। ठीक है, इस ऑप्शंस को कोई भी इस्तेमाल कर सकता है, इसके लिए कोई भी एमपी ऑनलाइन की आईडी की जरूरत नहीं है। लेकिन यदि आपकी शॉप है एमपी ऑनलाइन की और आप एमपी ऑनलाइन की आईडी से लॉगिन करते हैं, लॉगिन करने के बाद आप यदि किसी का बिल पे करते हैं तो आपको चार रुपए एमपी ऑनलाइन की तरफ से कमीशन मिलेगा। तो यहां पर हमारा दोनों ऑब्जेक्ट है आपको ये बतलाने का कि आप खुद का अपने घर का भी Electricity Bill भर सकते हैं और एमपी ऑनलाइन की यदि आपके पास आईडी है तो आप किस तरीके से उससे अर्निंग कर पाएंगे वो भी हम सीख रहे हैं। इसको बतलाने के पहले हम आपको एक चीज बतलाना चाहते हैं कि यदि आप एमपी ऑनलाइन से रिलेटेड पूरे कार्य को सीखना चाहते हैं तो उसकी लिंक, उस कोर्स की लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। कैसे आप एमपी ऑनलाइन और CSC का काम शुरू कर सकते हैं, पूरी जानकारी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन होता है, उस डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी हुई है, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। इसके लिए हमने एक पूरा कंप्लीट कोर्स बनाया हुआ है। उस कोर्स को ज्वाइन करने के बाद आप हमसे जो है चैट कर सकते हैं, आप हमसे फोन में बात कर सकते हैं और अपना खुद का एमपी ऑनलाइन और CSC सेंटर खोल सकते हैं। तो लॉकडाउन के दौरान ये सबसे अच्छा तरीका है चीज़ों को सीखने का, क्योंकि लॉकडाउन खुलने के बाद आपको कुछ ना कुछ काम यदि आप ढूंढेंगे, कोई प्राइवेट जॉब ढूंढेंगे, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करेंगे, लेकिन यदि आप चाहते हैं कि ऐसा कोई काम आप शुरू करें जिसमें पहले दिन से ही आपकी अर्निंग शुरू हो जाए, तो एमपी ऑनलाइन और CSC सेंटर से अच्छा कोई भी काम नहीं हो सकता। उसमें आपको केवल एक लैपटॉप या कंप्यूटर होना चाहिए और आप इंटरनेट कनेक्शन ले लीजिए और बस आप प्रतिदिन जो है थोड़ा बहुत आप फ्लैक्स लगा दीजिए कि हमारे यहाँ ऑनलाइन से रिलेटेड काम होते हैं और आपके यहाँ प्रतिदिन जो है वो आपके लिए एक अर्निंग की शॉप ओपन आप कर लेंगे। तो कैसे ये सारी चीजें करना है, पूरी ट्रेनिंग हम आपको देंगे वीडियो के माध्यम से, उसके लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो चलिए अब हम यहाँ पर चलते हैं कि किस तरीके से एमपी ऑनलाइन में आप बिजली का बिल जो है वो भर सकते हैं। उसके लिए आप सबसे पहले आप चुन लीजिए आपके जो कार्ड, आपके यहाँ जो बिल आता है ना उसके ऊपर देखिएगा आइकॉन भी होगा, उससे आपको पता चल जाएगा कि आप की जो इलेक्ट्रिसिटी आ रही है उसकी वितरण कंपनी कौन सी है। जैसे हमारी एक वितरण कंपनी ये है तो हमने इस पर क्लिक किया, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको जाना है पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड एनजीबी, और यहां पर दिया भी गया है कि आप किस क्षेत्र में हैं, जिस क्षेत्र में हैं आप उस पर क्लिक करके आप जो है यहां पर अपना ऑनलाइन electricity bill फिल कर सकते हैं। तो हमने यहां पर क्लिक किया एनजीबी, उसके बाद हमको यहां पर क्लिक करना है आईवीआरएस आईडी डालना है। हर बिल में देखिए पीछे एक इमेज भी दिखलाई दे रही है, इस इमेज में देखिए आईवीआरएस क्रमांक दिया हुआ है, इस क्रमांक को आपको यहां पर डालना है। तो हमने जैसे ये फिल कर दिया, गेट बिल डिटेल्स आप करेंगे तो जो भी बिल होगा आपका इस मंथ का वो यहाँ पर पूरी डिटेल उसकी आपको दिखलाई देगी। इस प्रकार से जैसे यहाँ पर बिल डिटेल दिखलाई दे रही है, अभी हमने पेमेंट कर दिया था इस मंथ का, इसलिए यहाँ पर बिल अमाउंट जीरो दिखलाई दे रहा है। इसके बाद फिर अपडेट हो जाएगा ये। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए और उसके बाद प्रोसीड टू पे में क्लिक कर दीजिए। प्रोसीड टू पे में क्लिक करने के बाद पेमेंट कर पाओगे, आईएमपीएस के थ्रू भी पेमेंट कर पाओगे, यूपीआई और वैलेट के थ्रू भी आप पेमेंट कर पाओगे। बस पेमेंट करने के बाद इसमें एमपी ऑनलाइन में ये होता है कि आपको ये रीडायरेक्ट करने के बाद सक्सेसफुली कोई मैसेज नहीं दिखलाता है, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। आपके नेट बैंकिंग से यदि आप करते हो तो यदि पैसे कट जाते हैं आप एक बार चेक कर लीजिए और दोबारा उसको पेमेंट मत कीजिए तुरंत, क्योंकि वो तुरंत यदि वेबसाइट में अपडेट नहीं होगा, मान लीजिए वहां पर पेमेंट दिखलाएगा, आप फिर से पेमेंट कर देंगे तो दो बार हो सकता है पेमेंट कट जाए आपकी, इसलिए ध्यान रखिएगा। एक बार बस आपको करना है, आपके में मैसेज आ गया पेमेंट कट गई, बस अब वो जो है पेमेंट हो जाएगी उस Electricity Bill की, और कुछ समय बाद वो पोर्टल में भी अपडेट हो जाएगी। तो हमने यहाँ पर सीखा कि किस तरीके से आप जो है Electricity Bill MPOnline से जो है पे कर सकते हैं। इससे रिलेटेड पूरा कंप्लीट कोर्स एमपी ऑनलाइन का हमने जो है बनाया हुआ है, जिसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। एक बार जाकर के जरूर उस लिंक को क्लिक करके चेक कीजिए।